कि इस कक्षा में हम आज कक्षा आठवी का पहला चैप्टर लेंगे जिसका नाम है ध्वनी ध्वनी के जो कवी है वह है सूर्य का अंत्रपाथी निराला जो निराला जी हैं बच्चों वह यूवापीडी के अंदर नया उत्सा और संचार भढ़ना चाहते हैं उनमें आसा का स संचार करना चाहते हैं वह यूवापीडी को उत्साहित और प्रेरित करना चाहते हैं किसके द्वारा अपनी कवीताओं के द्वारा उनमें नया संचार बढ़ना चाहते हैं उनके आलस को दूर करना चाहते हैं रचाते हैं कि यूवापीडी सही दिशा में अगरसित हो वह अपना काम करें, महनत करें लगन से, ऐसे ही उन्होंने, यही उद्देश उन्होंने अपनी इस कवीता में दिया है, तो पढ़ते हैं हम अपनी कवीता, अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी तो आया है, मेरे वन में म्रदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत, इसमें कवी कहत कि जिस प्रकार वसंत्रित्व को राजा है उसी प्रकार उसके जीवन में युवा काल भी आया है तता उसका कवी जीवन अभी अभी शुरू हुआ है कहने का ये तात्रिय कवी का कि कवी के जीवन में आसा का संचार अभी हुआ है उसका मन उत्सा और मंगों से भरा हुआ है उ और वै इसको आगे बढ़ाना चाहता है इस वसंत्रितु को यानि अपने जीवन काल में जी कवी जीवन आया है उसको आगे बढ़ाना चाहता है वैसे बहुत आगे तक ले जाना चाहता है अब इसमें जैसे हमारे एक शब्थ मृदूल मृदूल का अर्थ होता है कोमल ठीक है जाते हैं कि जिस प्रकार वसंत के आगमन पर चारों और पेड़ पोधे, हरे हरे पत्ते आ जाते हैं, व्रक्षों की डालिया ने ने, कोमल पत्तों और कलियों से डग जाती है, उसी प्रकार कवी के जीवन में भी उत्सा और उमंका और जो उसका संचार हो गया है, वह अपने जीवन के इस उत्कर्ष काल में अपनी रचनाओं के द्वारा, अपनी रचनाओं के द्वारा यूवा पीड़ी के अंदर उत्सा और संचार भरना चाते हैं, ठीक है बच्चों, वह अपने स्वपमिल हातों को नींद से अलसाई कलियों पर फेड़ना चाते हैं, यानि वह अपने हाथों से, अपनी रचनाओं से, जो यूवा पीड़ी है, उसको जगाना चाते हैं, उसमें उत्सा भरना चाते हैं, ठीक है, अर्थात वह निरासा तथा आलस में जो डूबे वे यूवक हैं, या यूवा पीड़ी हैं, उनको प्रिरीत कर अच्छे कामों में लगान चाते हैं, उनमें उत्सा भरना चाते हैं, वह चाते हैं कि जो यूवा पीड़ी है, वह मैंनत करें और सफल हो, और कुछ ना कुछ बने, पुष्प पुष्प से तन्रा आलस लालसा खीच लूँगा मैं, अपने नव जीवन का अमरित सहर सशीच दूँगा मैं, कवी निरास तथा आलस में डूबे हुए पुष्प रूपी नवियूकों को, उनकी नींद को, उनके आलस से को दूर करना चाते हैं, उनको पुर्ण करना चाते हैं, जो ये नव यूवक हैं, जो नव जीवन में अभी अभी आए हैं, उनमें उत्सा बरना चाते हैं, उनमें अमरित बरना चाते हैं, वे चाते हैं कि ये महनत करें, करम शील बनें, ठीक है? कहने का अतात पर ये ये है, कि वे अपनी रचनाओं के द्वार दिखा दूँगा फिर उनको है मेरे वे जहां अनन्थ अभी न होगा मेरा अन्थ कवी का अंतरमन चाता है कि जिस प्रकार फूल अनन्थ काल तक अपनी महक तता सुंदर्य बिखेरते रहते हैं उसी प्रकार हर युवक भी अपनी सुकार्यों द्वारा यानि अपने क द्वारा च्छे कर्मों द्वारा इस देश समाज में अनंतकाल तक सुंदर्य बरता रहे जीवन में उमंग और रासा से परिपून कवी नवियोकों से कुछ कहना चाहता है इस कवीता में वे उनके जीवन को एक दिशा दिखाना चाहता है जिससे कि वे फूलों के समान उनक वह आगे सफलो सुकें इसलिए कभी कहता है कि अभी न होगा मेरा अंत क्योंकि अभी अभी उन्होंने लिखना आरंद किया ठीक है बच्छों तो इस कवीता के अंदर सूरे का अंत्रपार्टी निरागा जी क्या कहना चाहते हैं वह यूवा पीड़ी को एक संदेश देना चा आगो आप सभी भी यही करो और इस कवीता को अच्छे से पड़ो तैंक यू